सो गाइस अगर आप लोग के कार स्प्रेस बहुत ज़्यादा ख़राब है और आप अपने कार स्प्रेस इंप्रूव करना चाहते हो तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बेस्ट होने वाली है। सो गाइस इस वीडियो में आपको कार स्प्रे के बारे में तो बताऊंगा ही, पर साथ ही साथ इस वीडियो के एंडिंग में ना मैं आपके लिए एक ऐसी टिप बताने वाला हूँ, ऐसी चीज़ बताने वाला हूँ जिससे कि आपका पूरा गेम इंप्रूव हो जाएगा। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं without wasting any time. So guys अगर आप लोग अपना कार स्प्रे इंप्रूव करना चाहते हो ना तो आपको अपनी तीन चीज़ों पर फोकस करना होगा। अब जो पहली चीज़ है वो होती है आपकी स्कोप ओपनिंग। सो गाइस जैसा कि आप लोग देख सकते हो इस क्लिप में पीछे से मुझे कार का साउंड आता है और मेरा स्कोप देखना किस जगह पे खुलता है, और अभी दोबारा से देखना मेरा स्कोप कहाँ खुलेगा। भाई मतलब सीधा बंदे के ऊपर स्कोप खोला मैंने और बंदे को सीधा पेल दिया। इस एग्जाम्पल में भी आप देख सकते हो मेरा स्कोप ऑलमोस्ट बंदे के ऊपर ही खुला है। सो गाइस जो आपकी स्कोप ओपनिंग होती है ना, या फिर सीधे शब्दों में कहें तो क्रॉस हेयर प्लेसमेंट होती है, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है आपकी कार स्प्रे में। फॉर एग्जांपल आपके सामने कार आ रही है बट आपका स्कोप हल्का सा राइट में खुलता है या फिर हल्का सा लेफ्ट में खुलता है ना, तो आपकी स्टार्टिंग की सारी बुलेट्स मिस हो जाती हैं। अब उससे क्या होता है ना कि आपके मैग में मान लो चालीस गोलियाँ, आपके पास एक्सटेंड मैग है, आपने स्टार्टिंग की बुलेट्स मिस कर दी, आपके पास बची बीस गोलियाँ। अब बीस गोली में ज़रूरी नहीं है कि आप बंदा उतार ही दोगे, तो आपकी जो स्टार्टिंग की बुलेट्स होती है ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है बंदे को कनेक्ट होनी। तो गाइस इसके लिए ना आपको अपनी स्कोप ओपनिंग इंप्रूव करनी है। अब देखो मैं आपको ड्रिल्स बता देता हूँ कि क्या क्या ड्रिल्स हैं इस चीज़ को इंप्रूव करने के लिए। गाइस आपको ट्रेनिंग ग्राउंड में आना है और आपको यहाँ पे जितने भी टारगेट्स दिख रहे हैं ना आपको रैंडमली उनके ऊपर फायर करना है। मतलब आपको जो भी टारगेट दिख रहा है उस पर बस स्कोप खोलो और फायर करो, और ट्राई करना कि जितने भी टारगेट्स हैं ना उनके हेड पे ही आप फायर कर रहे हो। अब इससे क्या होगा ना कि आपकी एक्यूरेसी और भी ज़्यादा ऑन पॉइंट होगी और जब भी आपके सामने कार आएगी तो आप सीधा हेडशॉट मारोगे। एंड गाइस आपको ये चीज़ मूविंग टारगेट्स के साथ भी प्रैक्टिस करनी है। आप लोग मूविंग टारगेट्स पे प्रैक्टिस करोगे तो आपके लिए और भी ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि कार कभी भी स्टिल नहीं रहती। अगर आपके सामने से कार जा रही है तो ऑब्वियसली वो हिली रही होगी ना, एक जगह पे तो नहीं होगी। तो आपको अगर अच्छे से प्रैक्टिस करनी है तो आपको ये वाली ड्रिल भी करनी है। अब गाइस सेकंड चीज़ आ जाती है रिकॉइल। अब गाइस फॉर एग्जाम्पल आपने बंदे के ऊपर स्कोप खोला और बंदे को डैमेज भी दे दिया, पर आपका एकदम से रिकॉइल या तो ऊपर जा रहा है या नीचे जा रहा है या फिर लेफ्ट राइट जा रहा है, तो ऐसे में आप बंदे को थोड़ा बहुत डैमेज तो दे दोगे स्टार्टिंग के बुलेट्स मार के, पर आप बंदे को नॉकआउट नहीं कर पाओगे। और अगर सामने से चार बंदे आ रहे होंगे ना वो आपको ईजिली मार देंगे। एंड गाइस रिकॉइल कंट्रोल करने के लिए एक अच्छी Sensitivity की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। एंड गाइस अगर आप लोगों के पास एक अच्छी Sensitivity नहीं है तो मैंने Sensitivity के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है, डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को वीडियो का लिंक मिल जाएगा, क्योंकि इस वीडियो में आपको Sensitivity के बारे में नहीं बता सकता, नहीं तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। ओके सो गाइस अब मैं आपको ड्रिल्स दिखा देता हूँ कि आपको क्या ड्रिल्स करनी है ताकि आप अपनी रिकॉइल इंप्रूव कर सको। सो गाइस आपको नाइन्टी टू वन एट्टी मीटर्स के जो टारगेट्स हैं वो ऑन कर देने हैं और उनकी हेल्थ आपको हंड्रेड कर देनी है। एंड गाइस आपको सभी स्कोप्स के साथ ट्राई करना है कि आप 10 टू 20 बुलेट्स में एक टारगेट को डाउन कर दो। अगर आप लोग नहीं कर पा रहे हो इसका मतलब आपको अपनी Sensitivity इंप्रूव करने की ज़रूरत है, तो Sensitivity की वीडियो देख लेना। एंड गाइस आपको विदाउट अटैचमेंट यहाँ पे स्प्रे की प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि क्लासिक्स में आपको हमेशा अटैचमेंट्स नहीं मिल जाती, कभी कभी आपको विदाउट अटैचमेंट स्प्रे देना होता है। एंड अगर आप विदाउट अटैचमेंट अपना स्प्रे मास्टर कर लेते हो तो क्लासिक्स में आपके लिए बहुत ज़्यादा ईजी होता है उस टाइम पे बंदों को मारना।
अब गाइस थर्ड चीज़ जो आपको इंप्रूव करनी है वो है आपकी ट्रेसिंग। अब गाइस कभी भी ना कार आपके सामने सीधे नहीं आती, वो या तो पूरी लेफ्ट को जा रही होती है या राइट को जा रही होती है, या फिर कभी कभी जिगजैग मूवमेंट दे रही होती है। ये ज़्यादातर ब्रिज कैंप में होता है। पर लेकिन अगर आपकी ट्रेसिंग खराब है ना गाइस, तो आप ऐसे में कार से एक भी बंदा नहीं उतार पाओगे। तो गाइस इसकी मैं आपको अभी ड्रिल्स बता देता हूँ, इसकी एक नहीं इसकी बहुत सारी ड्रिल्स हैं। अगर आप सारी ड्रिल्स में से दो तीन ड्रिल्स भी प्रैक्टिस करोगे ना तो आपकी ट्रेसिंग डेफिनेटली इंप्रूव हो जाएगी। सो गाइस अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी पहली ड्रिल से। अब गाइस आपको पहले इस जगह पे आना है एंड जो सामने आपको ये रोड दिख रही है ना, आपको इसके ऊपर फायर करते हुए ट्रेसिंग करनी है। गाइस अब जो आपकी ट्रेसिंग है ना वो एकदम बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए। लाइक ऐसा नहीं है कि आपका स्प्रे कभी ऊपर जा रहा है कभी नीचे जा रहा है, और अगर ऐसा हो रहा है तो पहले रिकॉइल की प्रैक्टिस अच्छे से करो। ओके सो गाइस उसके बाद आपको इस जगह पे आना है एंड यहाँ पे आने के बाद आपको अपने 20 टू 90 मीटर्स के टारगेट ऑन रख देना है एंड मूवमेंट स्पीड आपको 300 कर देनी है। अब 300 गाइस इसलिए करनी है आपको मूवमेंट स्पीड क्योंकि कार आपके अगर क्लोज से जा रही है ना तो वो एकदम पूरी फुल स्पीड में जाती है, एकदम से जाती है, और ऐसे में आपको ज़्यादा स्पीड वाली ट्रेसिंग की प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। एंड गाइस ट्राई करना कि आप कम से कम बुलेट्स में टारगेट को गिरा दो। एंड गाइस इसके बाद हमें अपनी लॉन्ग रेंज ट्रेसिंग की प्रैक्टिस करनी है। अब गाइस उसके लिए हमें 90 टू 180 मीटर्स के टारगेट ऑन रखने हैं एंड मूवमेंट स्पीड उनकी 300 कर देनी है। अब गाइस इस वाली ड्रिल को करने के ना दो फायदे हैं। पहला फायदा तो यह है कि आपकी जो ट्रेसिंग है वो अच्छी हो जाएगी। दूसरा फायदा यह है कि आपको बुलेट की स्पीड का थोड़ा आइडिया आ जाएगा। अब गाइस क्योंकि देखो सामने से आपकी अगर कार जा रही है ना तो आपको स्कोप थोड़ा आगे खोलना होता है और स्प्रे भी थोड़ा आगे देना होता है, क्योंकि बुलेट को वहाँ तक ट्रैवल करने में थोड़ा टाइम लगता है। एंड जो टाइम होता है ना उसका आइडिया आपको एक्सपीरियंस से आता है एंड वो एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है लॉन्ग रेंज स्प्रेज में। एंड गाइस इस वाली ड्रिल से ना आपको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस यहाँ से भी गेन हो जाएगा और जब आप क्लासिक्स खेलोगे तब तो आपको एक्सपीरियंस गेन होगा ही। अब गाइस एग्जांपल के तौर पे आप याली क्लिप देखो, सामने से एक बगी आ रही है और मैं बंदे के ना मतलब बगी के थोड़ा आगे फायर कर रहा हूँ, जिस डायरेक्शन में बगी मूव कर रही है उस डायरेक्शन में थोड़ा आगे। और गाइस यही होता है, आपको बुलेट का आइडिया लगाना होता है कि बुलेट कितनी देर में वहाँ तक पहुँचेगी और हर गन की अलग अलग बुलेट की स्पीड होती है, तो आपको एक्सपीरियंस के साथ ही वो चीज़ समझ में आएगी कि आपको किस गन से कितनी आगे फायर करना है। और गाइस उसके बाद आपको जो ये लकड़ी वाला ऑब्जेक्ट दिख रहा है ना सामने, आपको इसको ट्रेस करना है अच्छे से। एंड आप रैंडमली बाकी ऑब्जेक्ट्स को भी ट्रेस कर सकते हो, उससे भी आपकी ट्रेसिंग बहुत ज़्यादा इंप्रूव होगी। सो गाइस जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था कि मैं आपको वीडियो में बहुत ही खतरनाक टिप बताने वाला हूँ, तो अब उस टिप की बात कर लेते हैं। पर उससे पहले आप एक क्लच देखो। हाँ तो गाइस मैं क्या कह रहा था कि आप लोग बोलते हो कि Sensitivity के ऊपर वीडियो बनाओ, हिप फायर के ऊपर वीडियो बनाओ, जो कि मैंने ऑलरेडी बना दी है। बट आप सोचो देखो उससे आपका एम अच्छा हो जाएगा, आपका जिगल अच्छा हो जाएगा इन सब वीडियो से। पर गाइस क्या इनसे आप गेम प्ले इंप्रूव होगा? गेम प्ले देखो आपका इंप्रूव होता है आपके गेम सेंस से, किस तरीके से आप डिसीजन मेकिंग करते हो। लाइक आपके ऊपर रश हो रहा है तो आप किस तरीके से उस रश को हैंडल करते हो, आप किसी के ऊपर रश कर रहे हो तो किस तरीके से रश कर रहे हो।
और गाइस वो चीज़ ना आपको तभी आएगी जब आप अच्छे प्लेयर्स का गेम प्ले देखोगे। अब गाइस अगर आप लोग जोनाथन को फॉलो करते हो तो उसका गेम प्ले देख सकते हो या किसी और प्लेयर का देख सकते हो, पर लेकिन गाइस देखो मैं भी बीच बीच में अपने चैनल पर गेम प्ले वीडियोस डालता हूँ और इसीलिए लाता हूँ ताकि आप लोग उस गेम प्ले से सीख सको। एंड गाइस रिसेंटली मैंने एक 10K/D GAMEPLAY वाली वीडियो डाल दी एंड ट्रस्ट मी गाइस वो मेरी one of the best video है आज तक की।
और भाई
10 मिनट की वीडियो है, अगर आप लोग एक मिनट भी देख लोगे ना तो मैं मतलब गारंटी के साथ कह रहा हूँ आप लोगों को मजा आ जाएगा। और अगर आप लोगों को मजा नहीं आया ना तो भाई चैनल अनसब्सक्राइब मार देना, मैं कुछ नहीं कहूँगा। मतलब यार एक से एक अमेजिंग क्लचेस दिखाए हुए हैं उसमें मैंने, जिससे कि आप लोग बहुत कुछ सीख सकते हो।
हो।
इस कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन में मैं उस वीडियो को लिंक डाल दूंगा, ज़रूर से देखना, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है उस वीडियो से, आपका गेम प्ले नेक्स्ट लेवल हो जाएगा। तो गाइज मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और मेरे को कमेंट सेक्शन में बता देना कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए।
ठीक है।